हेलो, सभी को नमस्कार। दोस्तों, पिछले वीडियो लेक्चर में हमने बात की थी अर्थशास्त्र विषय के विकास संबंधी और आज के हम वीडियो लेक्चर में बात करेंगे अर्थशास्त्र विषय की परिभाषा संबंधी विषयों पर। परिभाषा संबंधी जितने भी व्यू है, दृष्टिकोण है, उनकी बात करेंगे। किसी भी विषय की परिभाषा को जानना या उसकी परिभाषा को पढ़ना हमारे लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि उस परिभाषा के आधार पर हम उस विषय वस्तु में क्या शामिल है या क्या उसका पैमाना है उसको हम जान पाते हैं। इसीलिए अर्थशास्त्र के विषय के संबंधित जितनी भी परिभाषाएँ हैं उनको जानना आवश्यक है। लेकिन आज 200 वर्षों से अधिक समय हो गया है अर्थशास्त्र विषय के विकास को, कोई भी एक मत परिभाषा नहीं है। कई परिभाषा हैं। कुछ अर्थशास्त्रियों का दृष्टिकोण है कि अर्थशास्त्र विषय को परिभाषाओं में बांधना आवश्यक नहीं है, इसको सीमित करना आवश्यक नहीं है। वहीं कुछ अर्थशास्त्री है, वे कहते हैं कि विषय की परिभाषा अति आवश्यक है। जैसे कि एक खेत के लिए मेड़ की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार विषय के लिए भी परिभाषा की अति आवश्यकता है, लेकिन एक मत नहीं है। इस संदर्भ में एक अर्थशास्त्री है बारबरा वुटन, उनका कहना है जहाँ छह अर्थशास्त्री एकत्रित होते हैं वहाँ सात मत होते हैं। अर्थात अर्थशास्त्रियों में अर्थशास्त्र की विषय संबंधी कोई भी एक रूपता या एक मत नहीं पाया जा रहा है। जब हम अर्थशास्त्र विषय की परिभाषा की बात करते हैं तो इससे संबंधित मुख्य रूप से चार दृष्टिकोण हैं। धन संबंधी, जो कि एडम स्मिथ और उनके जो सहयोगी परंपरावादी अर्थशास्त्री थे उन्होंने दी। कल्याण संबंधी परिभाषा मार्शल के द्वारा दी गई। दुर्लभता संबंधी परिभाषा रॉबिन्स और विकास संबंधी परिभाषाएँ सैमुअल्सन के द्वारा दी गई। सबसे पहले हम बात करते हैं धन संबंधी परिभाषा। ये अर्थशास्त्र की सबसे आरंभिक परिभाषा है। एडम स्मिथ और उनके जो सहयोगी परंपरावादी अर्थशास्त्री थे जैसे J B Say, J S Mill, Walker senior, इन सभी अर्थशास्त्रियों ने अर्थशास्त्र को एक धन का अध्ययन माना। इन्होंने कहा कि अर्थशास्त्र है जो केवल और केवल धन का अध्ययन है। इसीलिए एडम स्मिथ ने कहा है अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र राष्ट्रों के धन की प्रकृतियों कारणों की खोज है। तो जे बी से ने कहा अर्थशास्त्र वो विज्ञान है जो धन या संपत्ति की विवेचना करता है। अर्थात जो धन संबंधी परिभाषा है वो यही कहती है कि अर्थशास्त्र है वो धन का विज्ञान है।
इसकी अगर परिभाषाओं की विशेषताओं की बात करें तो धन संबंधी जो परिभाषा है, इसमें धन को प्रमुख माना गया है, जबकि मनुष्य को गौण माना गया है। धन की प्रकृति भौतिक वस्तुओं को ही शामिल करती है, इसमें अभौतिक वस्तुओं को कोई स्थान नहीं है। अर्थ मानव की कल्पना की गई है। लेकिन इस परिभाषा की कई कमियां भी हैं, जैसे कि धन को अधिक महत्व देना, धन का संकुचित अर्थ, इसमें केवल भौतिक धन को ही माना गया है और कल्याण की उपेक्षा की गई है। अर्थ मानव की धारणा का प्रयोग किया गया, दुर्लभता तथा चुनाव की समस्या पर कोई ध्यान केंद्रित नहीं किया। तो इस प्रकार धन संबंधी परिभाषा है जो अर्थशास्त्र की आरंभिक परिभाषा है और ये केवल और केवल अर्थशास्त्र को धन संबंधी पहलुओं पर ही बात करता है। दूसरी परिभाषा है जो है कल्याण प्रधान परिभाषा, जिसका प्रतिपादन मार्शल और उनके जो सहयोगी अर्थशास्त्री थे, जैसे पिगू, कैनन, बेवरिज, पेंशन आदि को दिया जाता है। इन्हें नियो क्लासिकल अर्थशास्त्रियों के नाम से जाना जाता है। इन अर्थशास्त्रियों ने धन के स्थान पर कार्यों को महत्व प्रदान किया। मनुष्य के उन कार्यों को अध्ययन माना है जिनमें वे अपने कल्याण को बढ़ाने वाली भौतिक वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए करते हैं। इन्होंने माना है कि धन साध्य नहीं है, केवल साधन है, साध्य तो मानव कल्याण है। इस प्रकार जो कल्याण संबंधी परिभाषा है वो मानव के कल्याण पक्ष की बात करता है। और कल्याण पक्ष की भी हम बात करें तो मार्शल ने आर्थिक मानव कल्याण की बात की है, जबकि जो पीगू है उसने आर्थिक और भौतिक कल्याण की बात की है। धन्यवाद।